Welcome to current Shiksha. I hope आप सभी लोग बहुत अच्छे होंगे और आपकी तैयारी भी बहुत अच्छी चल रही होगी। आज इस वीडियो में हम 1 October 2024 का Current Affairs शॉर्ट नोट्स के माध्यम से रिवीजन करने वाले हैं। अगर आप लोग इस क्लास का पीडीएफ चाहते हैं तो हमारे टेलीग्राम को ज्वाइन कर लें, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है। आइए शुरुआत करते हैं। पहला क्वेश्चन है, सुनीता विलियम्स को धरती पर लाने के लिए हाल ही में कौन सा यहाँ पर रॉकेट लॉन्च किया गया है? तो सुनीता विलियम्स और विलमोर जो हैं ये अंतरिक्ष स्टेशन में फंस गए हैं और इनको लाने के लिए जो है क्रू नाइन मिशन को लॉन्च किया गया है। किसके द्वारा? नासा और स्पेस एक्स कंपनी के द्वारा। नासा यूएसए की स्पेस एजेंसी है और स्पेस एक्स जो है यहाँ पर इलॉन मस्क जो कि इसके मालिक हैं, इनकी स्पेस एजेंसी है और ये प्राइवेट एजेंसी है। और ये लोग कब तक धरती पर आएंगे? तो, तो फरवरी 2025 में जो है ये लोग वापस आने वाले हैं, ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट है मल्टी ओमिक्स डेटा पोर्टल किससे संबंधित है? तो यहाँ पर जो है multi omics data portal Bharat का पहला व्यापक कैंसर पोर्टल है। इसमें जो है जो कैंसर रोगी होंगी उनका डेटा होगा, कैंसर डेटा का भंडार यहाँ पर रहने वाला है। अगर बात की जाए स्टडी ऑफ कैंसर की तो ये होती है ऑन्कोलॉजी, जो है स्टडी ऑफ कैंसर होती है। ल्यूकीमिया जो है एक प्रकार का ब्लड कैंसर होता है, इसमें जो है वाइट ब्लड सेल बहुत ज़्यादा हो जाती हैं। नेक्स्ट है, हाल ही में प्रधानमंत्री मोदी जी ने बिडकिन औद्योगिक क्षेत्र का उद्घाटन कहाँ पर किया है? तो इसका उद्घाटन महाराष्ट्र में किया गया है। नेक्स्ट है पूर्व अग्निवीरों, जो यहाँ पर अग्निपथ योजना थी जिसके तहत अग्निवीरों को सेना में चार साल के लिए भर्ती किया गया है। जब ये रिटायर होकर आएंगे इनको पंद्रह परसेंट आरक्षण की घोषणा जो है किसके द्वारा की गई है? तो ये घोषणा जो है ब्रह्मोस एरोस्पेस जो लिमिटेड है इसके द्वारा की गई है। ब्रह्मोस जो मिसाइल भारत के पास है ये सबसे तेज जो है ब्रह्मोस क्रूज मिसाइल है। क्रूज मिसाइल की श्रेणी में ब्रह्मोस सबसे तेज मिसाइल है और इसको बनाने वाले ब्रह्मोस यहाँ पर रशिया और भारत मिलकर इसका निर्माण किए हैं। और भारत की यहाँ पर यहाँ पर ब्रह्मपुत्र नदी और रूस की मस्कावा नदी के नाम पर इसका नाम ब्रह्मोस रखा गया है, ध्यान रखिए। और इसको हाल ही में भारत ने ब्रह्मोस को फिलीपींस को बेचा है, ये भी ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट है चौवनवां दादा साहब फाल्के पुरस्कार जो है दिया गया है हाल ही में, ये किसको देने की घोषणा की गई है? तो यहाँ पर चौवनवां दादा साहब फाल्के पुरस्कार वर्ष 2022 के लिए मिथुन चक्रवर्ती को दिया जाएगा। बात करें 2023 में किसको दिया गया था, तो ये दिया गया था वहीदा रहमान को। और पहला दादा साहब फाल्के पुरस्कार देविका रानी को दिया गया था। नेक्स्ट है, और दादा साहब फाल्के को जो है भारतीय सिनेमा का पितामह कहा जाता है, ये भी ध्यान रखिए। नेक्स्ट है, हाल ही में जो है उदयनिधि स्टालिन तमिलनाडु के नए उप मुख्यमंत्री बन गए हैं। और ये जो हैं यहाँ पर स्टालिन जो हैं वर्तमान में जो मुख्यमंत्री हैं तमिलनाडु के डीएमके पार्टी के, उनके बेटे हैं, इनको जो है अब उप मुख्यमंत्री बनाया गया है।
नेक्स्ट है, अंतर्राष्ट्रीय अनुवाद दिवस कब मनाया गया है? तो अंतर्राष्ट्रीय अनुवाद दिवस 30 सितंबर को मनाया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, शस्त्र रामानुजन पुरस्कार 2024 किसे मिला है? तो यहाँ पर शस्त्र रामानुजन पुरस्कार जो है मैथमेटिक्स को दिया जाता है और ये जो सम्मान है 2024 में अलेक्जेंडर डन को मिला है, ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट है, भारत ने पहले एशिया पैसिफिक पैडल कप में ब्रॉन्ज मेडल जीता है और जो यहाँ पर पैडल कप है इसमें रॉकेट से खेल होता है और इसका आयोजन जो है बाली इंडोनेशिया में किया गया है और ये पहला एशिया पैसिफिक पैडल कप है। इसमें जो है भारत ने मलेशिया को हराकर ब्रॉन्ज मेडल जीता है, तो ये इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट है, दर्शनी शैक्षणिक भ्रमण कार्यक्रम हाल ही में तेलंगाना सरकार के द्वारा शुरू किया गया है। इसमें बताया गया है कि बच्चों को जो है शिक्षा जो है उनको शैक्षणिक भ्रमण कार्यक्रम करवाया जाए उनको और उनको विदेश यहाँ पर भारत में जो प्रमुख जो स्थान है उनको वहाँ पर लिया जाए, उसके द्वारा उनको शिक्षा दी जाए, तो इसी से ये संबंधित है। सो I hope आपको ये क्लास अच्छी लगी होगी। इसका पीडीएफ आपको टेलीग्राम ग्रुप में मिलेगा, आप लोग उसको ज्वाइन कर लें। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक आप लोग अपना ध्यान रखिए, पढ़ते रहिए। धन्यवाद, जय हिंद।